जिसका मुझे था इंतज़ार, वो मिठाई आ गई आ गई। जी हाँ फ्रेंड्स, कुछ मिठाइयाँ ऐसी होती है फ्रेंड्स जिसका नाम सुनते ही मुँह में पानी आ जाता है। और जब बात त्योहारों की हो तो मीठे में क्या बनाएँ, हर किसी का सवाल यही होता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी और बिना किसी घंटों मेहनत के, बिना मावा, बिना milk powder, बिना सूजी, बिना ब्रेड, बिना नारियल के, बिना नारियल के बुरादे के यूज़ किए हम इस सुपर पॉपुलर सी मिठाई को बनाकर रेडी करने वाले हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, पूरा एंड तक देखिएगा और स्किप मत कीजिएगा। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि मैं ढेर सारी ऐसी नई नई रेसिपी आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा, इससे वीडियो में रीच अच्छी आती है और वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुँचता है। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हमने इस तरह से एक भारी तले की कढ़ाई में थोड़ा सा पानी ऐड किया है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक लीटर दूध। तो दूध से इस मिठाई को हम बनाएँगे। जी हाँ फ्रेंड्स, क्या होता है, दूध हर जगह इजीली अवेलेबल होता है और इस मिठाई को आज हम एकदम नेचुरल तरीके से बना रहे हैं, इसीलिए मैंने इसमें दूध का यूज़ किया है। अब क्या करेंगे, हमें इसको कंटिन्यूस स्टर करना है और ध्यान रखें गैस का फ्लेम एकदम मैंने हाई कर रखा है, हाई फ्लेम पर ही हम इसको कंटिन्यूस स्टर करेंगे। इस तरह से क्या करते हैं, हलवाई लोग भी इसी ट्रिक को फॉलो करते हैं। इससे क्या होता है, मिठाई एकदम वाइट कलर की बनकर रेडी होती है। जब दूध में अच्छे से उबाल आ जाए तो हम इस कढ़ाई को साइड में रखेंगे और एक दूसरी पतीली में मैंने एक लीटर दूध और लिया है, तो इसको भी हम गरम करेंगे, एक उबाल आने तक पकाएंगे। आप इस मिठाई को सिर्फ एक लीटर दूध के साथ भी बना सकते हैं फ्रेंड्स, आप उसकी क्वांटिटी हाफ कर लें। तो क्या करना है, इसको भी हमें कंटिन्यूस स्टर करना है। यहाँ पर हम दूध से जो है पनीर बनाएंगे इस दूध से। तो देखिए जैसे ही दूध में अच्छे से उबाल आ जाए, हम क्या करेंगे, एक नींबू को रस को एक कटोरी में निकाल के उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, है ना। और जब दूध में अच्छे से उबाल आ जाए तो क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके, देखिए मैं बताती हूँ आपको, इस तरह से मैंने यहाँ पर कटोरी में नींबू के रस में थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और थोड़ा थोड़ा दूध में ये नींबू का रस डालते जाएंगे और इसको इस तरह से स्टर करेंगे। ध्यान रखिए गैस को हमने अभी ऑन ही रखा है, थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे। क्या होता है, नींबू भी हर जगह अवेलेबल हो जाता है, इसीलिए मैंने इसको नींबू से ही दूध को इस तरह से फाड़ा है।
ये देखिए धीरे धीरे दूध जो है इस तरह से कर्डल होने लगा है और ये देखिए बहुत सिर्फ और सिर्फ दस मिनट में ये काम जो है पनीर रेडी हो जाता है फ्रेंड्स। अब क्या करेंगे, इसको इस तरह से मलमल के कपड़े में लेकर छान लेंगे, है ना। तो इस पानी का यूज़ आप आटा लगाने में भी कर सकते हैं और सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैंने इसको साइड में निकाल के रख लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें तीन चार पानी से आपको इसको अच्छे से वॉश करना है, जिससे कि इसमें से सारा जो है नींबू का रस निकल जाए, क्योंकि मिठाई में जो खट्टेपन का टेस्ट ना आए इसके लिए इसको अच्छे से इस तरह से वॉश कर लेना है। देखिए मैंने इसको तीन चार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, इसको इस कपड़े में से निकाल कर यहाँ पर इस तरह से एक ट्रे में मैंने इसको निकाल लिया है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको मैश करेंगे। जो इसमें दरदरा जो टेक्सचर है ना उसको हमें ख़त्म करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ा जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए ना तो आपको इस तरह से अच्छे से हाथों से इसको रब करते हुए मैश करना है, जिससे कि एकदम स्मूथ हमें डो मिल जाए। ये देखिए कितना स्मूथ हो गया है। तो चलिए हमने जो कढ़ाई में दूध रखा था ना वो भी इस तरह से पक गया है अच्छे से, मतलब थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। जब ये इस कंसिस्टेंसी में अच्छे से गाढ़ा हो जाए ना, जब तक हम इसको चलाएंगे और बस आपको इसको कंटिन्यूस इस तरह से स्टर करते रहना है, जिससे कि नीचे से दूध लगे नहीं। अब हम क्या करेंगे, जैसे ही दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा अब इसमें हम आधा कप चीनी ऐड कर देंगे। यहाँ पर हम मिठाई को ज़्यादा जो है मीठा नहीं करेंगे, बिल्कुल मीडियम। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो इसमें ज़्यादा चीनी का यूज़ भी कर सकते हैं, पर अगर आप मीडियम खाते हैं तो ये इनफ होती है इतनी चीनी, है ना। अच्छे से जब चीनी मेल्ट हो जाएगी तो हमने जो पनीर लिया है ना मैश किया हुआ, उसको हम इसमें डाल देंगे और बस गैस का फ्लेम हमें लो कर देना है और अच्छे से इसको इस तरह से मैश करते हुए मिक्स करना है। ध्यान रखें फ्रेंड्स कि दूध जो है अच्छे से गाढ़ा होना चाहिए। अगर आप दूध अच्छे से गाढ़ा नहीं होगा और उसमें पनीर ऐड कर देंगे तो क्या होगा, दूध जो है हमने जो खोआ रेडी किया है वो फट जाएगा और उसमें वो टेक्सचर नहीं मिलेगा, हमें वो स्मूथनेस नहीं मिलेगी। इसलिए आप ध्यान रखें दूध जब अच्छे से गाढ़ा हो जाए तभी इसमें चीनी ऐड करें, उसके बाद इसमें पनीर ऐड करें। आप क्या करना है, कंटिन्यूस इसको स्टर करते रहें। अभी मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है। अच्छे से हम इसको चलाएंगे जब तक कि ये सेट होने के ला इसके जो पेड़े नहीं तैयार करें जब तक हम इसको इस तरह से चलाते रहेंगे। देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं ये एकदम डो के फॉर्म में आ गया है। बस इसी स्टेज पर मैंने गैस को बंद कर दिया है और थोड़ा इसको ठंडा होने देंगे और बीच-बीच में इसको चलाते भी रहें जिससे कि जो है ये डो नीचे से लगे नहीं। ये इस तरह से अच्छे से इसको ठंडा कर लेना है आपको।
देखिए तो बिना किसी झंझट की ये मिठाई बनकर तैयार होती है सिर्फ दो चीज़ों से। देखिए जब ये इस तरह से ठंडा हो जाएगा ना तो ये पूरा अच्छे से डो अच्छे से बन जाएगा। अब हम यहाँ पर इसको एक ट्रे में निकाल लेते हैं। आप इसको मिठाई का शेप भी दे सकते हैं, पेड़े का शेप दे सकते हैं, आपके मनपसंद का शेप दे सकते हैं। पर यहाँ पर मैं इसको जो है पेड़े का शेप दे रही हूँ। इस तरह से मैंने एक स्पून ली है। हाँ, इस तरह से आप इस ट्रिक को फॉलो करोगे ना, स्पून लेकर मेज़र करोगे या कोई कटोरी ले ले छोटे उससे मेज़र करोगे ना तो सेम साइज़ के पेड़े बनकर तैयार होते हैं फ्रेंड्स। देखिए मैंने इस तरह से इसके पेड़े रेडी कर लिए। अब इसको क्या करेंगे हम, इस तरह से राउंड शेप में अच्छे से करेंगे, हाथों से इस तरह से दबाते हुए आप इसको पेड़े का शेप दे देंगे। ये देखिए बहुत ही जल्दी से मिठाई बनकर तैयार होती है और सिर्फ सौ रुपये में ये मिठाई बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स। अगर आप मार्केट में लेने जाओगे तो आपको ये ढाई सौ तीन सौ रुपये में महँगी, बहुत ही महँगी मिलेगी, पर आप घर पे इसे सिर्फ सौ रुपये में बनाकर रेडी कर सकते हो। तो देखिए सारे पेड़े बनकर रेडी हो चुके हैं। तो चलिए आप इसको पिस्ता से भी गार्निश कर सकते हो, पर यहाँ पर मैं इसको एकदम हलवाई स्टाइल लुक दूंगी। इसके लिए क्या करेंगे, आप इसको ऐसे भी खा सकते हो, पर यहाँ पर मेरे पास चांदी वर्क था तो मैं इसको चांदी वर्क से डेकोरेट करूँगी, जिससे कि कोई आ, समझ ही नहीं पाए कि मैंने इसको घर पे बनाया है। देखिए कितनी सुंदर मिठाई और बनकर तैयार होती है, एकदम टेम्पटिंग लग रही है। तो फ्रेंड्स इस मिठाई को आप एक बार ज़रूर से ट्राई करें और वीडियो को आपके फैमिली मेम्बर्स में भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा। बहुत ही नेचुरल मिठाई है, आप इसको व्रत में भी खा सकते हैं। ये देखिए कितनी सॉफ्ट मिठाई बनकर तैयार हुई है, एकदम मुंह में जाते के साथ ही घुल जाएगी। बच्चे बड़े सबको बेहद पसंद आती है फ्रेंड्स। तो इस बार आप त्योहारों पे इस मिठाई को ज़रूर से ट्राई करें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि मैं ढेर सारी ऐसी मिठाई के वीडियो आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching friends.